हेलो दोस्तो, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे AI टूल के बारे में सिखाने जा रहा हूँ जिसका यूज करके आप बिलकल हुमन्स जैसी रियलिस्टिक वाइस जनरेट कर सकते हो और वो भी बिलकल फ्री इस AI टूल से जनरेट की वाइस अवर को आप यूट्यो वीडियो के लिए भी यूज कर सकते हो और आपका चैनल भी 100% मोनिटाइज होगा पहले मैं आपको एक्जेंपल के लिए इस AI टूल से जनरेट की वाइस सुनाता हूँ इसके बाद मैं आपको वाइस जनरेट करना सिखाऊंगा तो फ्रेंड्स वाइस आपने सुनी अभी मैं आपको सिखाता हूँ कि आप भी ऐसे वाइस कैसे जनरेट कर सकते हो इस टूल का नाम है 11 Labs इसको यूज करने के लिए सबसे पहले आपने गूगल पर सर्च करना है 11 Labs अब इस वेब साइट को ओपन करने सो दोस्तो अभी हमारा टेक्स टू स्पीच वाला AI टूल ओपन हो गया है इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहाँ से भी इसको ओपन कर सकते हैं सबसे पहले आपने यहां पर क्लिक करना है इसके बाद इसमें Google या Facebook के जरियर साइन इन कर लें इन दो बाक्स को क्लिक करके मैं अपने अकाउंट से साइन इन कर लूँगा अभी हमारा टूल ओपन हो गया है सबसे पहले इस वाले आप्शन पर क्लिक करके आप अपनी requirement के हिसाब से कोई भी voice select कर सकते हो male की या female की इस play वाले बटन को क्लिक करके आप इन सब की voice सुन सकते हैं और जो भी आपको बेतर लगे इससे select करके voice over generate कर सकते हैं मैं इसमें item की voice ही select कर लेता हूँ इसके बाद next आप इस वाले option को क्लिक करके voice की setting भी कर सकते हैं इसके बाद आपने यहाँ click करके इस second option को select कर लेना है इसका फाइदा यह है कि इस second option को select करने से आप English या Hindi या किसी भी language में voice generate कर सकते हैं अभी इस text वाले box में आपने अपना script लिखना है एक बाद आपने याद रखनी है कि जो भी voice चाहिए आपको तो आपको script भी उसी language में होना चाहिए for example अभी मैं यहाँ हिंदी voice over generate करता हूँ तो simple मैं यहाँ अपना script लिखने के बाद generate पर क्लिक कर दूँगा चन सेकंड बाद हमारी voice over generate हो जाही बहुत पहले की बात है एक शिल्प कार मूर्ती बनाने के लिए जंगल में पत्थर ढूनने गया वहाँ उसको एक बहुत ही अच्छा पत्थर मिल गया जिसको देखकर वह बहुत खुश हुआ और कहा यह मूर्ती बनाने के लिए बहुत ही सही है दोस्तो इस टूल में आपको 10,000 words हर में इने generate करने के लिए दिये जाते हैं यहाँ इस टूल के price plan भी आप चेक कर सकते हैं वैसे अगर आप long term के लिए free में इसको use करना चाते हैं तो जब भी आपके words खतो हो आप किसी और account से login करके 10,000 words और भी ले सकते हैं लास्ट में मैं आपको एक tip बताता हूँ अगर आप daily basis by this tool को free में use करना चाते हैं तो internet पर आपने कोई भी website जो के temporary emails बनाती हो इसको open करके कोई भी email generate कर लेनी है और इसमें sign in कर लेना है इसका फाइदा यह होगा कि आपका time waste होने से बच जाएगा और आपको लंबे तरीके से email बनाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी अगर आपको किसी भी AI tool के बारे में जानना है तो comment section में जरूर बताएं